अब तक टाइम न्यूज और मैं हूँ आपका होस मलिक महमद इम्रान आए नाजरीन आपको दिखाते हैं कि वासा की कारकदगी और मैं इस बगर मजून हूँ दो मोरिया पुल के पास आए आपको दिखाते हैं कि यहां पे वासा की नाहिली किस तरह की है जी नादरेन यह देखें यह है दो मोरिया पुल और आज यह शपी तरीग है और इस टैम वकत हुआ है पांच बजगे और यह सूर्टियाल देखें दो मोरिया पुल की यह हमारा प्यारा लोहूर और यह देखें यह दो मोरिया पुल में जो गेंटो से टैफिंग जाम है यह देखें लेहादा इस वीडियो की मद्द से मैं आप सब को अगा करना चाहूंगा जो जो हदरात दो मोरिया पुल की तरफ आ रहे हैं वो मतबादल हसता इक्तियार करें ये देखें वो ये दरा देखें ये ये देखें जी ये बासा की जानम से जो बड़े बड़े दावे किये जाते रहे हैं साला साल से ये दावे किये जा रहे हैं कि हमने ये कर दिया हमने वो कर दिया अगर ये ड्रेन साफ की होती ठीक है और इन ड्रेनों को बिल्कुल क्लियर रखा होता तो ये पानी का फ्लोर बहुत जल्द यहां से क्लियर हो जाता आप देखें कि ये सारा वकुआ आप सारी चीज़ें देख रहे हैं यहां पे आपको वासा का कोई अहल कानी नदर आ रहा र सुर्टियाल ना आगे जा सकते हैं ना पीचे हो सकते हैं देख रहे हैं ये सुर्टियाल ये अब बड़े बड़े तावेर हैं जी व्जि मीता आख्ते आखि हैं ये चौदा महा की कारकतिगी भी हैं तो बड़ा कуч है जी сю आप देखए ये देख़ें और मजीर देखें जे समयले के जो शेहर लहूर का दिल ना वो इस ताम मेज़े के रुक गया बो देखें आप ये सारा रसा जो नाखुदा चौंग को और आगे मजीद शादबा को जाने वाला रस्ता है इसकी सूरते हाल आप देखे और ये लाइव समयने के मनादर है जो आपको हम लोग दिखा रहे हैं ठीक है ये सबसे जो तकलीफ दे चीज़ है ना उसमें ये है कि आपको यहां पर कोई वासा का बंदा नी नजर आ रहा है कोई वासा का अहलकार नी नजर आ रहा है ठीक है कोई गाड़ी आप देह ले अगर नजर आ रही है तो मेरी निशानती कीजिए गा पर कोई वासा का अहलकार यहां पर खड़ा है ठीक है यह आमने दिखा होगा तकरीपन जितने मिनट भी मुझे होगे यह वीडियो बनाते हैं यह बिजारे वहीं के वहीं स्काक्ट है ठीक है वो देखें यह यह देखें तूर्दे आग़ा